हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम लोग विश्व का भूगोल के अंतर्गत नदियों द्वारा निर्मित स्थल रूप के बारे में इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel bihar gk tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसके नोट्स को पढ़ेंगे। तो आइए इसके नोट्स को पढ़ते हैं। नदियाँ अपरदन, परिवहन तथा निक्षेपण कार्यों द्वारा अपने उद्गम अर्थात अपने स्रोत से लेकर मुहाने तक विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियों का निर्माण करती हैं। नदियाँ जो है अपने उद्गम से लेकर मुहाने तक विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियों का निर्माण कैसे करती? तो अपरदन के द्वारा, परिवहन के द्वारा और निक्षेपण के द्वारा। वे इस प्रकार हैं। पहला, महाखड्ड अथवा गाज बनाकर। उच्च पर्वतीय प्रदेशों में जब नदी कठोर चट्टानों पर प्रवाहित होती है तो इसका अधिकांश कार्य लंबवत अपवर्दन सॉरी अपरदन का होता है। इस प्रकार किनारे पर कठोर चट्टानें पूर्ववत खड़ी रहती है और एक गहरी घाटी का निर्माण होती है जिसे गाज कहते हैं। आइए फिर से समझते हैं कि महाखड्ड अर्थात गाज कैसे बनता। तो यह उच्च पर्वतीय प्रदेशों में जब नदी कठोर चट्टानों से प्रवाहित होती है, कब? तो जब नदी कठोर चट्टानों से प्रवाहित होती है तो उसका जो अधिकांश कार्य है लंबवत अपवर्त सॉरी अपरदन का होता है। इस प्रकार किनारे पर जो कठोर चट्टाने होते हैं वो पहले की तरह खड़ी रहती है और जो और एक गहरी घाटी का निर्माण होता है जिसे गाज कहते हैं। जैसे चीसापानी गाज जो कि नेपाल में स्थित है। याद रखेंगे कि चीसापानी गाज कहाँ है? यह नेपाल में है। इसका निर्माण किस नदी के द्वारा हुआ? तो इसका निर्माण करनाली नदी के द्वारा हुआ। किसका निर्माण? तो चीसापानी गाज का निर्माण किस नदी के द्वारा? तो करनाली नदी के द्वारा। करनाली नदी नेपाल की सबसे लंबी नदी है। यह भी इंपॉर्टेंट हो सकता है कि नेपाल की सबसे लंबी नदी कौन है? तो करनाली नदी। नेपाल की सबसे लंबी नदी कौन है? करनाली नदी, जिसकी लंबाई लगभग 507 किलोमीटर है।
करनाली नदी की लंबाई कितनी है? तो लगभग 507 किलोमीटर। अपने तेज बहाव के कारण यह विभिन्न गाजों का निर्माण करती है। यह किस कारण से विभिन्न गाजों का निर्माण करती? तो तेज बहाव के कारण। तो यह था चिसापानी गाज के बारे में। तो इसके बारे में हम लोगों ने क्या क्या जाना? तो इसके बारे में हम लोगों ने जाना कि यह नेपाल में स्थित है, यह करनाली नदी पर स्थित है, सॉरी करनाली नदी के द्वारा हुआ है और करनाली नदी जो है नेपाल की सबसे लंबी नदी है और इसकी लंबाई लगभग 507 किलोमीटर, अर्थात करनाली नदी की लंबाई कितनी है? 507 किलोमीटर। दूसरा है कैनियन। कैनियन यह गाज का विस्तृत रूप है। ग्रैंड कैनियन संयुक्त राज्य अमेरिका के एरिजोना प्रांत में कोलोराडो नदी पर स्थित एक खड्ड है। ग्रैंड कैनियन कहाँ है? तो यह संयुक्त राज्य में, सॉरी संयुक्त राज्य अमेरिका में है। यह संयुक्त राज्य के किस प्रांत में है? तो एरिजोना प्रांत में। ग्रैंड कैनियन किस नदी पर स्थित है? तो कोलोराडो नदी पर। आगे है इसकी लंबाई लगभग 446 किलोमीटर, चौड़ाई 4 से 24 किलोमीटर तथा गहराई 1.6 किलोमीटर है। तीसरा है वी आकार की घाटी। अब आइए जानते हैं भी आकार की घाटी के बारे में। विश्व की अधिकांश नदियों द्वारा चट्टानों का लंबवत कटाव तथा पार्श्विक कटाव साथ-साथ होता है। इसे याद रखेंगे कि अधिकांश नदियों द्वारा चट्टानों का लंबवत कटाव तथा पार्श्विक कटाव साथ-साथ होते रहता है। इन नदियों द्वारा भी आकार की घाटी का निर्माण होता है। चौथा है जलप्रपात। जब नदी का जल अचानक ऊंचाई से नीचे गिरता है तो उसे जलप्रपात कहते हैं। आप लोगों ने कई बार पिक्चरों में या रियल में भी देखा होगा कि ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से जो पानी गिरता है उसे हम लोग जलप्रपात कहते हैं। आगे है छिपड़िकाएं अर्थात रैपिड्स। जब नदी के मार्ग में कठोर तथा कोमल चट्टानें अनुप्रस्थ दिशा में स्थित होती है तो नदी की तलहटी उबड़ खाबड़ हो जाती है। इस ढाल पर नदी का जल तीव्र झोंके से आगे बढ़ता है जिसे छिपड़िकाएं कहते हैं। छिपड़िकाएं किसे कहते हैं? तो जब नदी के रास्ते में कठोर तथा कोमल चट्टानें अनुप्रस्थ के रूप में दिशा में स्थित रहती है तो नदी की तलहटी उबड़-खाबड़ हो जाती है। इस ढाल पर नदी का जल तीव्र झोंके से आगे बढ़ता है, जिसे छिपड़िका कहते हैं। छठा है जल गार्त सॉरी जल गर्तिका। जल गर्तिका नदी की तलहटी पर जल द्वारा बने गर्त को जल गर्तिका कहते हैं। जल गर्तिका किसे कहते हैं? तो नदी की तलहटी पर जल द्वारा जो बना गर्त है उसे हम लोग जल गर्तिका कहते हैं। सातवां है अध कर्तित विसर्प। ये बहुत ही गहरे और चौड़े नदी विसर्प होते हैं। अर्ध कर्तित विसर्प कैसे हैं, क्या किसे कहते हैं? तो यह बहुत ही गहरे और चौड़े नदी विसर्प होते हैं, जिन्हें नदी कठोर चट्टानों में अपनी अपरदन क्रिया द्वारा बनाती है। यह कैसे बनती है? तो अपरदन क्रिया के द्वारा। आठवां है नदी वेदिकाएं। नदी घाटियों के दोनों पार्श्वों पर पाई जाने वाली वेदिकाओं को नदी वेदिकाएं कहते हैं, अर्थात नदी के दोनों किनारों को नदी वेदिकाएं कहते हैं। आप साधारण रूप से इसे याद रख सकते हैं। नौवां है जलोढ़ शंकु। तो आइए समझते हैं जलोढ़ शंकु को। नदियों द्वारा निक्षेपित नदभार गिरिपथ से बाहर की ओर शंकु के रूप में फैल जाता है, जिसे हम जलोढ़ शंकु की कहते हैं। याद रखेंगे कि नदियों द्वारा निक्षेपित होकर जो नदभार गिरिपथ से बाहर की ओर शंकु के रूप में फैल जाता है उसे जलोढ़ शंकु कहते हैं। नौवां है गोखुर झील। मैदानी भागों में नदियों के घुमाव एस आकार के होते हैं। अंत में यह घुमाव इतना अधिक हो जाता है कि यह मुख्य नदी से अलग हो जाता है। इस अलग हुए भाग को गोखुर कहते हैं। तो गोखुर किसे कहते हैं? तो नदियों का घुमाव जब एस आकार का होता है तो अंत में नदियां की गति इतनी अधिक हो जाती है कि वह एक अली सॉरी वह एक अलग मुख्य नदी बन जाती है, तो जिसे हम लोग गौखुर कहते हैं। ग्यारहवां है प्राकृतिक तटबंध। प्राकृतिक तटबंध किसे कहते हैं? तो नदियों के प्रौढ़ावस्था में निक्षेपण द्वारा किनारों पर एक प्रकार के बांध से बन जाते हैं, जिसे हम प्राकृतिक तटबंध कहते हैं।
बारहवां है डेल्टा। जब नदियां किसी समुद्र या झील में गिरने लगती है तो अपने अवसाद के निक्षेपण द्वारा ग्रीक अक्षर इस रूप में ट्राइकोन अर्थात डेल्टा जैसे स्थलाकृति का निर्माण करती है। डेल्टा का निर्माण कब होता? तो जब नदियां किसी समुद्र या झील में गिरती है तो उसके अवसाद के निक्षेपण द्वारा डेल्टा का निर्माण होता है। आगे है सर्वप्रथम डेल्टा शब्द का प्रयोग नील नदी के मुहाने पर हुए निक्षेपात्मक स्थल के रूप में हेरोडोटस द्वारा किया गया था। डेल्टा शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा हुआ? तो हेरोडोटस के द्वारा। डेल्टा निर्माण की कुछ प्रमुख आवश्यक दशाएं होती है जो इस प्रकार है। डेल्टा निर्माण के कुछ आवश्यक दशाएं हैं क्या क्या? तो अत्यधिक नदी भार, दूसरा नदी का आकार एवं आयतन अधिक होना चाहिए, नदी ढाल एवं वेग धीमी होनी चाहिए, मंद मतलब धीमा, सुस्थिर सागर तट होना चाहिए, सागरीय लहरें एवं ज्वारीय तरंगे कम प्रभावशाली होनी चाहिए एवं सागर का चौड़ा तथा मंद ढाल अर्थात धीमा ढाल होना चाहिए। गंगा डेल्टा। गंगा डेल्टा विश्व का बृहत्तम अर्थात सबसे बड़ा डेल्टा है। गंगा डेल्टा जो है विश्व का सबसे बृहत्तम अर्थात सबसे बड़ा डेल्टा है। यह कहाँ है? तो यह बांग्लादेश एवं भारत के पश्चिम बंगाल राज्य में बंगाल की खाड़ी अर्थात हिंद महासागर में स्थित है। गंगा डेल्टा कहाँ स्थित है? तो बंगाल की खाड़ी अर्थात हिंद महासागर में स्थित है। इसे गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा के नाम से भी जाने जाता है। गंगा डेल्टा को और किस नाम से जाना जाता? तो गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा के नाम से। अब आइए चलते हैं इसके प्रश्न को उसको देखते हैं। तो पहला प्रश्न है, डेल्टा का निर्माण उन स्थानों पर होता है जहां निम्नलिखित नहीं होते, तो इसका उत्तर है गहरा समुद्र। जहां नदी सागर में मिलती है वहां यदि समुद्र गहरा होगा तो उपर्युक्त अन्य विकल्पों की अपेक्षा डेल्टा निर्माण ज़्यादा प्रभावित होगा। यद्यपि कि डेल्टा निर्माण के लिए कई दशाएं एक साथ कार्य करती है, अतः उपर्युक्त में से सही उत्तर विकल्प डी होगा। अब अगला प्रश्न है, विश्व का बृहत्तम डेल्टा निर्माण होता है, तो इसका उत्तर है ए गंगा ब्रह्मपुत्र द्वारा।
गंगा डेल्टा विश्व का बृहत्तम डेल्टा है। यह बांग्लादेश एवं भारत के पश्चिम बंगाल राज्यों में बंगाल की खाड़ी में स्थित है। इसे गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा के नाम से भी जाना जाता है। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित नदियों में किसके मुहाने पर पक्षी के पंजे की आकृति वाला डेल्टा बनता है? तो इसका उत्तर डी मिसिसिपी। मिसिसिपी नदी मैक्सिको की खाड़ी में पक्षी के पंजे की आकृति वाली डेल्टा बनाती है, जबकि नील नदी चापाकार डेल्टा बनाती है। अब अगला प्रश्न है, ग्रैंड कैनियन है क्या? तो इसका उत्तर है एक खड्ड। ग्रैंड कैनियन संयुक्त राज्य अमेरिका के एरिजोना प्रांत में कोलोराडो नदी पर स्थित एक खड्ड है। अब अगला प्रश्न है, चीसापानी गार्ज स्थित है कहाँ? तो इसका उत्तर है नेपाल में। चीसापानी गार्ज नेपाल में स्थित है। इसका निर्माण करनाली नदी द्वारा होता है। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसका उत्तर है इंसेलबर्ग हिमनद। कैनियन का निर्माण नदियों द्वारा होता है। यह भी आकार की घाटी के रूप में होती है, जिसमें किनारे की दीवार अत्यंत बड़े ढाल वाली होती है तथा चौड़ाई की अपेक्षा गहराई अधिक होती है। मोरेन का निर्माण हिमनद की निक्षेप जनित क्रिया द्वारा होता है। हिमनद अपने साथ बारीक कणों वाले पदार्थों से लेकर बड़े बड़े शिलालेखों का परिवहन करते हैं। इन पदार्थों को जब हिमनद बहाकर नदी ले जा पाता है तो उनका निक्षेप हो जाता है। इसी निक्षेप को हिमोदिया मोरेन कहते हैं। इसके अलावा ज्यूजेज तथा इंसेलबर्ग का निर्माण पवन द्वारा किया जाता है। मरुस्थलों में अपक्षय तथा अपरदन से कोमल चट्टान आसानी से कट जाती है, परंतु कठोर चट्टानें अवशेष के रूप में टीलों के रूप में बच जाती है, जिन्हें इंसेलबर्ग कहा जाता है। पवन की अपरदन प्रक्रिया के फलस्वरूप मरुस्थलीय भाग में चट्टानों से ढक्कनदार दावात के समान आकृतियों का निर्माण होता है। ऐसे स्थल रूपों को ज्यूजेन कहा जाता है। अतः स्पष्ट है कि विकल्प सी सुमेलित नहीं है। तो यह था आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारे यह वीडियो पसंद आए हो। यदि आप लोगों को हमारे यह वीडियो पसंद आए हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं नए चैप्टर के साथ। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।